सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? सो गाइज, मुझे एक कमेंट्स आई थी, उस कमेंट के ऊपर मैंने ये वीडियो बनाई है। भैया मेरा साइट सर्च लिस्ट में नहीं आ, मैंने आपका वीडियो था, टाइटल और एड्स फिल कर दिया हूँ, फिर नहीं आ रहा है। मतलब उसका कहने का मतलब यह है कि उसका जो ब्लॉग है, ठीक है, वो सर्च लिस्ट में नहीं आ रहा है, ठीक है। सो, इस वीडियो के अंदर हम वही सीखने वाले हैं कि आपका जो ब्लॉग है, आप जब वेबसाइट क्रिएट करते हो, कैसे आपको पूरी सेटिंग करनी है, मेन इंपॉर्टेंट सेटिंग कौन सी है जिससे आपकी जो ब्लॉग वेबसाइट है वो सर्च लिस्ट में दिखने के लिए स्टार्ट हो जाए। सो, इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। सो गाइज, मेरा नाम है राज वल्तारा, आप हो Valtara Explainer चैनल के ऊपर। अगर चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन के ऊपर क्लिक जरूर करना। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, let's start it. Okay so guys, मेरा जो ब्लॉग है मैंने यहाँ पर ओपन किया है, आप देख सकते हो यहाँ पर भर भर के ट्रैफिक आता है। आपको मैं अगर ट्रैफिक दिखाऊँ, मेरा पेजेस का ट्रैफिक, तो आप देख सकते हो 5000 है, यहाँ पर 1800 है, यहाँ पर 6000 ट्रैफिक है। एक एक पोस्ट मेरी गूगल के अंदर इंडेक्स हो चुकी है, ठीक है, और वो रैंक भी करती है। सो, मेरा ब्लॉग तो 100 टू 100% रैंक करता है। वल्तारा मार्केट अगर आप डालोगे तो सबसे पहली वेबसाइट मेरी आ जाएगी, या वल्तारा डालोगे तो भी पहली वेबसाइट मेरी आएगी। सो, आपको भी अपने वेबसाइट को सर्च लिस्ट में लेके आना है तो कौन सी सेटिंग है वो जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने छोटे-छोटे वीडियोस बनाए हैं जिसके अंदर मैंने कंप्लीट एसईओ बताया है, जो पेड कोर्सेज होते हैं मैंने आपको फ्री में प्रोवाइड किए हैं, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पर सेटिंग के अंदर जाएंगे, सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी वो सेटिंग होती है जिससे आपका जो ब्लॉग है वो सर्च लिस्ट में आना स्टार्ट हो जाए, ठीक है। सबसे पहले जो सेटिंग होती है सर्च लिस्ट की, वो आप नीचे आओगे यहाँ से, और यहाँ पर मेटा टैग, ये सबसे फर्स्ट वाली सेटिंग है। बहुत लोग क्या गलतियां करते हैं कि बस ब्लॉग को क्रिएट कर लेते हैं, बहुत अच्छे से कस्टमाइज कर लेते हैं, पर अगर आपने मेटा टैग को ऑन नहीं किया, ठीक है, और डायरेक्टली जाके Google Search Console के अंदर इंडेक्स कर लिया, तो गाइज आपकी जो वेबसाइट है वो इंडेक्स तो हो जाएगी पर सर्च लिस्ट के अंदर नहीं आएगी। ये सबसे पहला पॉइंट होता है मेटा टैग का। तो आपको कभी भी इसे ऑन रखना है, इसके बिना आप सर्च लिस्ट के अंदर नहीं आ सकते। यहाँ पर क्लियरली लिखा है सर्च डिस्क्रिप्शन, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब इसके बारे में मैंने वीडियोस भी बनाई है, मैं कहते रहता हूँ कि डिस्क्रिप्शन क्या होता है अपने ब्लॉग का, तो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है गूगल के रॉबर्ट्स को कि हमारी जो वेबसाइट है, हमारा जो ब्लॉग है वो किस बारे में है, ठीक है। सो यहाँ से ही पूरी गेम स्टार्ट होती है। तो इसे कभी भी आप फिल करो 150 कैरेक्टर्स का, यहाँ पर आपको एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन क्रिएट करना है। अगर नहीं आता तो आप चैट जीपीटी के ऊपर जाओ, अपने कैटेगरीज डालो, अपने वेबसाइट का नेम डालो, अच्छा खासा एक डिस्क्रिप्शन आपको चैट जीपीटी निकाल के देगा। ओके, अब नंबर टू की बात करेंगे हम, नीचे आएंगे और यहाँ पर लिखा है स्क्रॉलर्स एंड इंडेक्सिंग। तो ये बहुत ही बड़ा पार्ट है। बहुत लोग क्या करते हैं, ये दोनों ऑप्शन को वो क्या करते हैं, एनेबल नहीं करते और यहाँ से उनकी प्रॉब्लम स्टार्ट होती है, ठीक है। सो उन्हें नहीं पता कि ये क्या है, ये कौन सी सेटिंग है। तो ये कौन सी सेटिंग है अब हम इस वीडियो के अंदर ठीक से जानने वाले हैं। सो एनेबल कस्टम रॉबर्ट, इसके ऊपर मैं एक पर्सनली वीडियो बनाने वाला था, पर इसी वीडियो के अंदर मैं कवर करने वाला हूं। अब यहाँ पर कस्टम रॉबर्ट के ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे सामने एक साइट मैप का कोड यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है। अब ये साइट मैप का कोड हम ब्लॉगर के अंदर यहाँ पर क्यों पेस्ट करते हैं? सो, हमें यहाँ पर एक ऐसा ऑप्शन दिया गया है कि आपके पूरे के पूरे ब्लॉग के अंदर कितना कंटेंट है वो आपको यहाँ पर सबमिट करना होता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कस्टम रॉबर्ट के अंदर मैंने यहाँ पर मेरा यूआरएल डाला है और यहाँ पर मिनिमम रिजल्ट कितना है और मैक्सिमम रिजल्ट कितना है, ठीक है, ये पूरा का पूरा यहाँ पर मैंने सबमिट किया है। आप साइट में आप कैसे सबमिट करते हैं उसके ऊपर भी मैंने तीन वीडियोस बनाई हैं, तो वो आप देख सकते हो, उसकी लिंक मैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। सो, ये भी बहुत ही बड़ा पॉइंट होता है। साइट मैप को बहुत लोग क्या करते हैं, ऑन नहीं करते हैं और फिर यहाँ से भी एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। अगर ये पॉइंट आप ऑफ रखते हो और सर्च कंसोल के अंदर जाके इंडेक्स करते हो अपने वेबसाइट को, तो कोई फायदा नहीं होने वाला। यहाँ से सबसे पहले आपको साइट मैप को ऐड करना है, उसके बाद में सर्च कंसोल के पास जाना है, ठीक है। अब ये जो पेज है enable custom robot header tag, भाई यही तो सबसे इंपॉर्टेंट है ब्लॉगर के अंदर। अब यहाँ पर अगर मैं होम पेज टैग के ऊपर क्लिक करूँ तो बहुत लोग क्या गलती करते हैं, यहाँ पर नो इंडेक्स कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर नो डीपी करते हैं। तो यहाँ से क्या होता है, ये जो ऑप्शन है ये कौन सा ऑप्शन है, तो अगर आपको गूगल के अंदर आपके होम पेज को दिखाना है तो आप यहाँ पर अल करते हो। अगर आपको आपके होम पेज को नहीं दिखाना है तो आप यहाँ से नो डीपी करते हो। बहुत सारे ऐसे वेबसाइट है वो लोग क्या करते हैं, खाली पोस्ट को शो करते हैं, ठीक है, होम पेज को शो नहीं करना चाहते, तो वो यहाँ से नो डीपी कर सकते हैं। पर अगर आपको होम पेज के अंदर दिखाना है तो आपको गूगल को यहाँ पर परमिशन देनी होती है कि भाई हाँ मुझे होम पेज को दिखाना है, तो आपको अल करना है और यहाँ पर नो डीपी करना है और सेव कर देना है, ठीक है। अब आपके पोस्ट के बारे में अगर पूछा तो मैं यहाँ पर पोस्ट एंड पेज इसके ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पर भी आपको अल करना है और यहाँ पर नो डीपी करना है। बीच वाले को आप नो इंडेक्स करोगे, नो डीपी, ये जितने भी टैग भी है इन्हें आपको इंडेक्स करने की जरूरत नहीं है। ओके, अब जो तीसरी सेटिंग है वो कौन सी है, तो आपको ऊपर आ जाना है। अब यहाँ पर देख सकते हो प्राइवेसी, ये जो ऑप्शन है बहुत लोगों को नहीं पता कि ये ऑप्शन है क्या। अब यहाँ पर क्लियरली लिखा है allow search engine to find your blog, ठीक है। अगर इसे आप बंद रखते हो तो आपका जो ब्लॉग है वो गूगल के अंदर नहीं दिखेगा, ठीक है। आपको ये ऑप्शन ऑन रखना है ताकि आपका जो ब्लॉग है वो कोई भी बंदा ढूंढ सके, ठीक है। और ये अगर आप ऑन रखते हो तभी आप गूगल के अंदर दिखोगे, ठीक है। तो ये प्राइवेसी का एक ऑप्शन दिया है ब्लॉगर ने, बहुत पहले से है, तो इसे भी आपको एनेबल रखना है। नीचे आऊंगा, जो लास्ट सेटिंग है वो है Google Search Console, और इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। सो गाइस, अब बात करेंगे सर्च इंजन के सेटिंग की। तो बहुत लोग क्या करते हैं, बस ब्लॉगर को और सर्च कंसोल को कनेक्ट तो जरूर करते हैं पर उसकी सेटिंग नहीं करते। सबसे पहली सेटिंग इसकी ये होती है कि जब आप ब्लॉग को क्रिएट करते हो तो उसका जो यूआरएल होता है, ठीक है, ब्लॉग की जो डोमेन नेम होती है उसे आपको यहाँ पर यूआरएल ऑप्शन के ऊपर आना है और यहाँ पर उसे पेस्ट करके उसे इंडेक्स कर देना है। ये सबसे पहली सेटिंग होती है, ठीक है। दूसरी सेटिंग यह होती है कि जितने भी पोस्ट होते हैं हमारे ब्लॉग पोस्ट के ऊपर उन्हें यहाँ पर आके इंडेक्स करना होता है वन बाय वन करके, दूसरी सेटिंग। अब तीसरी सेटिंग की बात करूंगा तो साइट मैप्स के ऊपर जाके आपको एक न्यू साइट मैप यहाँ पर सबमिट करना होता है। बस साइट मैप सबमिट करने के लिए आपको ये साइट मैप को कॉपी करना है, यहाँ पर पेस्ट कर देना है और एक डॉट लगाना है एक्स एम एल ये डालना है और यहाँ से सबमिट कर देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, मेरा साइट मैप यहाँ पर सबमिट हो चुका है। यहाँ पर देखो आज की डेट आ चुकी है। तो इस तरह से आप कंप्लीट सेटिंग करते हो यहाँ पर तो 100 टू 100% आपका ब्लॉग गूगल के अंदर दिखेगा। नहीं दिखा तो यार मैं चैनल डिलीट मार दूंगा, ठीक है, इतना कॉन्फिडेंस है मेरे में, क्योंकि ये काम मैं डेली करता हूँ और भाई मैं जो भी दिखाता हूँ, जो मैं खुद करता हूँ वही लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो यार लाइक जरूर करना, अगर चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन के ऊपर क्लिक जरूर करना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।